बार्बी 2023 की अमेरिकी फैंटेसी कॉमेडी फ़िल्म है, जो gretagerwing द्वारा निर्देशित और गेरविग और नोआ बाउमबाच द्वारा लिखित है। मेटल की बार्बी फ़ैशन डॉल्स पर आधारित, ये कई computer animated direct to video और स्ट्रीमिंग टेलीविज़न फ़िल्मों के बाद पहली लाइव एक्शन बार्बी फ़िल्म है। फ़िल्म बार्बी, margotrobbie और केन, ryangosling को अस्तित्व संबंधी संकट के बाद आत्मखोज की यात्रा पर ले जाती है। इसमें कलाकारों की टोली शामिल है जिसमें America Ferrera, Kate McKinnon, Issa Rae, Rhea Perlman और willferrell भी शामिल हैं। रूढ़िवादी बार्बी, बार्बी और साथ ही बार्बीज की एक विस्तृत श्रृंखला सभी Barbie Land में रहते हैं, एक मातृसत्तात्मक समाज जहां सभी महिलाएं आत्मविश्वासी, आत्मनिर्भर और सफल हैं। जबकि उनके केन समकक्ष अपने दिन समुद्र तट पर मनोरंजक गतिविधियों में बिताते हैं, बार्बी डॉक्टर, वकील और राजनेताओं जैसे सभी महत्वपूर्ण नौकरी पदों पर हैं। बीच केन, केन केवल तभी खुश होता है जब वह बार्बी के साथ होता है और घनिष्ठ संबंध चाहता है, लेकिन बार्बी स्वतंत्रता और महिला मित्रता के पक्ष में उसे अस्वीकार कर देती है। एक डांस पार्टी के दौरान बार्बी अचानक मृत्यु दर की चिंता से ग्रस्त हो जाती है। अगले दिन उसे पता चलता है कि वह अब अपनी सामान्य दिनचर्या पूरी नहीं कर सकती है और उसे पता चलता है कि उसके पैर सपाट हो गए हैं और उसे सेल्युलाइट हो गया है। अजीब बार्बी, एक बुद्धिमान लेकिन विकृत रूप से बहिष्कृत, उससे कहती है कि उसकी पीड़ा को ठीक करने के लिए उसे वास्तविक दुनिया की यात्रा करनी होगी और बच्चे को उसके साथ खेलते हुए देखना होगा। वास्तविक दुनिया की ओर जाते समय बार्बी को पता चलता है कि केन उसके परिवर्तनीय में छिपा हुआ है और अनिच्छा से उसे अपने साथ शामिल होने की अनुमति देती है। वेनिस बीच पर पहुंचकर दोनों ने कई हरकतें की और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, जिससे मेटल सीईओ चिंतित हो गए, जिन्होंने उन्हें पकड़ने का आदेश दिया। बार्बी अपने मालिक साशा नाम की एक छोटी लड़की का पता लगाती है, जो अवास्तविक सौंदर्य मानकों को प्रोत्साहित करने के लिए उसकी आलोचना करती है। परेशान होकर बार्बी को पता चलता है कि ग्लोरिया, एक मेटल कर्मचारी और साशा की मां, उसके अस्तित्व संबंधी संकट की उत्प्रेरक है। ग्लोरिया ने अपनी पहचान के संकट का अनुभव करते हुए साशा के बार्बी खिलौनों के साथ खेलना शुरू किया, अनजाने में अपनी चिंताओं को बार्बी पर स्थानांतरित कर दिया। ग्लोरिया और साशा बार्बी को मेटल के सीईओ और उसके अधीनस्थों से बचाते हैं और तीनों एक साथ Barbie Land की यात्रा करते हैं। इस बीच केन को पितृसत्तात्मक व्यवस्था के बारे में पता चलता है और वह पहली बार सम्मानित और स्वीकृत महसूस करता है। Barbie Land में लौटकर वो अन्य केन्स को कार्यभार संभालने के लिए मना लेता है और बार्बीज को नौकरानियों, गृहिणियों और सहमत गर्लफ्रेंड जैसी विनम्र भूमिकाओं में अधीन कर दिया जाता है। बार्बी आती है और केन और बार्बीज को चीजें पहले जैसी स्थिति में लौटने के लिए मनाने की कोशिश करती है, लेकिन उन्हें मना कर दिया जाता है। वो उदास हो जाती है, लेकिन ग्लोरिया उसे एक प्रेरणादायक भाषण देती है कि एक महिला होने का क्या मतलब है। साशा, ग्लोरिया, अजीब बार्बी, एल और अन्य बंद गुड़ियों के प्रोत्साहन से बार्बीज ने खुद को केन से मुक्त कर लिया और उन्हें आपस में लड़ने के लिए प्रेरित किया, जिससे बार्बीज को अपनी सत्ता की स्थिति फिर से हासिल करने और केन्स को पुरुष श्रेष्ठता को स्थापित करने के लिए संविधान में बदलाव करने से रोकने की अनुमति मिली। बार्बीज को भी अपनी पिछली सामाजिक व्यवस्था की गलती का एहसास होता है और वे Barbie Land में कुछ बदलाव करने का निर्णय लेते हैं, जिसमें केन्स और सभी बहिष्कृत गुड़ियों के लिए समान व्यवहार शामिल है। बार्बी और केन एक दूसरे से माफी मांगते हैं और अपनी विफलताओं को स्वीकार करते हैं।
केन को दुख है कि बाबी के बिना उसकी कोई पहचान या उद्देश्य नहीं है, जिसके लिए बाबी उसे एक स्वायत्त पहचान खोजने के लिए प्रोत्साहित करती है। बाबी, जो अपने उद्देश्य और पहचान के बारे में अनिश्चित रहती है, मेटल के सह संस्थापक और बाबी के आविष्कारक रूथ हैंडलर की आत्मा से मिलती है, जो बताती है कि बाबी की कहानी का कोई निश्चित अंत नहीं है और उसका लगातार विकसित होता इतिहास उसकी जड़ों से आगे निकल जाता है। बाबी ने इंसान बनने और वास्तविक दुनिया में लौटने का फैसला किया। कुछ समय बाद, ग्लोरिया, उसका पति और साशा बाबी, जिसे अब बाबरा हैंडलर के नाम से जाना जाता है, को उसकी पहली स्त्री रोग संबंधी नियुक्ति पर ले जाते हैं। इस बीच, केन को पितृसत्तात्मक व्यवस्था के बारे में पता चलता है और वह पहली बार सम्मानित और स्वीकृत महसूस करता है। Barbie Land में लौटकर, वो अन्य केन्स को कार्यभार संभालने के लिए मना लेता है और बाबीज को नौकरानियों, गृहिणियों और सहमत गर्लफ्रेंड जैसी विनम्र भूमिकाओं में अधीन कर दिया जाता है। बाबी आती है और केन और बाबीज को चीज़ें पहले जैसी स्थिति में लौटने के लिए मनाने की कोशिश करती है, लेकिन उन्हें मना कर दिया जाता है। वो उदास हो जाती है, लेकिन ग्लोरिया उसे एक प्रेरणादायक भाषण देती है कि एक महिला होने का क्या मतलब है। साशा, ग्लोरिया, अजीब बाबी, एल और अन्य बंद गुड़ियों के प्रोत्साहन से बाबीज ने खुद को केन से मुक्त कर लिया और उन्हें आपस में लड़ने के लिए प्रेरित किया, जिससे बाबीज को अपनी सत्ता की स्थिति फिर से हासिल करने और केन्स को पुरुष श्रेष्ठता को स्थापित करने के लिए संविधान में बदलाव करने से रोकने की अनुमति मिली। बाबीज को भी अपनी पिछली सामाजिक व्यवस्था की गलती का एहसास होता है और वे Barbie Land में कुछ बदलाव करने का निर्णय लेते हैं, जिसमें केन्स और सभी बहिष्कृत गुड़ियों के लिए समान व्यवहार शामिल है। बाबी और केन एक दूसरे से माफ़ी मांगते हैं और अपनी विफलताओं को स्वीकार करते हैं। केन को दुख है कि बाबी के बिना उसकी कोई पहचान या उद्देश्य नहीं है, जिसके लिए बाबी उसे एक स्वायत्त पहचान खोजने के लिए प्रोत्साहित करती है। बाबी, जो अपने उद्देश्य और पहचान के बारे में अनिश्चित रहती है, मेटल के सह संस्थापक और बाबी के आविष्कारक रूथ हैंडलर की आत्मा से मिलती है, जो बताती है कि बाबी की कहानी का कोई निश्चित अंत नहीं है और उसका लगातार विकसित होता इतिहास उसकी जड़ों से आगे निकल जाता है। बाबी ने इंसान बनने और वास्तविक दुनिया में लौटने का फैसला किया। कुछ समय बाद, ग्लोरिया, उसका पति और साशा बाबी, जिसे अब बाबरा हैंडलर के नाम से जाना जाता है, को उसकी पहली स्त्री रोग संबंधी नियुक्ति पर ले जाते हैं।